आप सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा। भाई यमुना के किनारे ठाकुर जी का मंदिर था और वहाँ जो है उनके पुजारी थे, वो बरसों से तपस्या करते आ रहे थे। भाई ठाकुर जी को समय पर नहलाना, खाना खिलाना, सुलाना सब अच्छी प्रकार से कर रहे थे। ठाकुर जी के बहुत ही प्रिय भगत थे। तो भाई ऐसे ही समय चलता गया, उनका शरीर बड़ा हो गया। तो उन्होंने सोचा अगर भाई कोई अपना शिष्य अपना ले ताकि इस परंपरा को ऐसे ही चलाते रहें। तो भाई शिष्य बना लिया उन्होंने, शिष्य बना लिया, उसको सब बातें बता दी। चलो ठीक है। एक दिन क्या हुआ कि भाई गुरुजी को कुछ काम हो गया और वो किसी काम के लिए बाहर जाना पड़ गया उनको। तो वो बोल गए अपने शिष्य को कि बेटा मैं कहीं बाहर जा रहा हूँ, दो दिन में वापस आऊँगा। समय के ऊपर ठाकुर जी को नहलाना है, खाना खिलाना है, सुलाना है, पर्दे हैं ये इनकी सफाई करनी है, चेंज करनी है। बोला ठीक है गुरुजी, आपका जो आदेश। भाई चले गए गुरुजी, चले गए तो मंदिर के पास ही यमुना के कांठे जामुन और आम के वृक्ष लगे हुए थे और फल बहुत ज़्यादा लग रहे उनके ऊपर। तो जो उनके शिष्य थे उनको भाई लालच आ गया, देखा हो हो जामुन तो बहुत अच्छी है। भाई नीचे से पत्थर उठाते और मारते, जामुन टूट जाती, खाते। भाई क्या हुआ कि वहां नजदीक सी पत्थर नहीं रहे, जितने पड़े थे दो चार दस बीस पचास वो भगा दिए, पत्थर नहीं रहे और उनको बहुत ही मतलब जामुन खाने की लालसा बढ़ गई कि जामुन तो अच्छी ही खानी जरूर है। तो गुस्से गुस्से में क्रोध में आकर क्या किया, भागकर ठाकुर जी को उठा लिया और ठाकुर जी को ही जामुन के वृक्ष के ऊपर दे मारा। दे मारा तो भाई जामुन तो टूट गई, लेकिन ठाकुर जी यमुना में चले गए। चले गए तो भाई उसका शिष्य घबरा गया कि ये क्या हुआ, गुरुजी आएंगे उनको क्या कहेंगे, समस्या जग गई भाई, कैसी भूख प्यास सब कुछ गुल हो गई उसकी। तो उसने क्या किया, जामुन उठाई और जहां पर ठाकुर जी विराजमान थे वहां जामुन रख दी और पर्दा लगा दिया। पर्दा लगा दिया तो भाई गुरुजी आए दो दिन के बाद, आते हैं देखते हैं, बोला भाई ठाकुर जी की सेवा की। बोला गुरुजी खूब अच्छी प्रकार से ठाकुर जी की सेवा की है, अच्छी प्रकार से समय पर उनको नहलाते हैं, खिलाते हैं, सुलाते हैं, पर्दा को चेंज करते हैं। बोला ठीक है बेटा। तो गुरुजी ने जाकर देखा तो क्या देखते हैं कि वहां जामुन रखी हुई है, ठाकुर जी नहीं है।
उनको बड़ा क्रोध आया। अपने शिष्य को बोले, अरे सुन इधर आ, ठाकुर जी कहाँ हैं? बोला गुरु जी ये रहे ठाकुर जी आपके सामने। देखा तो भाई ये ठाकुर जी? बोले हाँ जी गुरु जी, इनको इतना नहलाया है, इतना चंदन का लेप लगाया है कि पता ही नहीं चला ठाकुर जी कैसी हो गई। अरे हमको चलाता है क्या तू? नहीं गुरुजी, मैं सच बोल रहा हूं, पोनी पोनी चंदन पोनी पोनी पानी, गल गए ठाकुर हम नहीं जानी। कि इतना जल और इतना चंदन चढ़ा दिया ठाकुर जी पे कि ठाकुर जी तो बिल्कुल छोटे से हो गई। गुरु जी के सामने जो गुरु जी को सब पता था, फिर भी वो उनके सामने झूठ बोलता। तो भाई ये कलयुग है, कलयुग में शिष्य गुरु को मिलना इतनी आसान बात नहीं है। हजारों में एक होता है, चेला तो एक आध होता है हर गुरु के पास, बाकी तो देखा देखी की रीस है कि हम भी आरता उतार लें, हम भी गुरु धारण कर लें, हम भी इनका नाम जप कर लें और हम भी पार उतर जाएं। लेकिन ऐसी नहीं है दोस्तों। गुरु भक्ति अनमोल भी है, बड़ी कठिन भी है। इसको गुरु केवल छोटा सा शब्द होता है, लेकिन इसका पालन बड़ा कठिन होता है। सत्य मार्ग पर चलना बहुत ही कठिन बात है। बुराई के रास्ते पर तो हर कोई चल सकता है। तो ये एक छोटी सी कहानी थी, इस पर अमल करना है आप सभी को। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।